तो दोस्तों इस वक्त हम हैं हिमांशू मंत्री के साथ हिमांशू मंत्री मंद्र प्रदेश विनिंग टीम जो रही है उसके ओपनर और मैं इंसे काफी सवाल पुछने वाला हूँ विनिंग को लेकर और ये पूरा जो रजी टॉफी का सीजन गया उसको लेकर पहला सवाल में यह है जो मैं कई दिनों से आपको नोटिस कर रहा हूँ यह मांशू एक तो आप विकेट कीपर हो उपर से अप लगतार विकेट के पीछे रहते हैं और आप अपनर बैट्समें भी तर बोड़ी में इतना लोड कैसे है राइट बहुत ऐसा काम होता है कि कोई रिकेट कीपर विकेट कीपर उपनर बैट्समें हो खासकर की फाइव डे फॉर्माट में लेकिन शुरू से मेरे को पता था कि I have a good fitness level, I was regularly working on it और उसके बाद यह बहुत चैलेंज था जो सर ने मेरे को पुट किया था और पदा नहीं बाइंस्टिंक्ट मेरे अंदर से आया यह कि सर मैं कर ला हूं मैं सिमिलेशन प्राक्टिस मैंचेज में सर ने देखा तो सीग माइ टेकनिक ही थाट की उपन कर सकता है तो में पूचे करें क्या वाला सर करूं तो वह इंस्टिंट्ली एक जबाव आया था लेकिन उसके बाद जब में को समझ में आया कि यह एर फॉर्मेट ऐसा जब चलता है कभी-कभी पहली फिल्डिंग आ जाती है दो तीम में दो दिन तक बैटिंग भी कर लेती है तो मैंने थोड़ा सा अपने आपको और ब्रिश अप किया थोड़े सी और फिटनिस लेवल बढ़ाई किस चीज में कौन से मजल मेरे जादा यूज आने वाले उनको स्ट्रिंटिन किया और थोड़ा सा हैट को भी स्ट्रॉंग किया देट सेट नॉट डिफिकल्ट हो गया वांचू जब यह सीजन की शुरुआत हुई थी रंजी के यार किसी ने सोचा था MP कि जब टीम पूरीक साथ हुई थी जुडी थी कि यार यह प्रोफी इस बार हम नि जिस दिन से पॉइंट है उस दिन इस टीम का हरेक लड़का सुने से पहले यह सोचा था और डेली वो सुच्वाते भी थे अच्छली हमारे एक रूटीन फिक्स है हम हमेशा कोई भी एक्टिविटी करते हैं तो हमेशा मेडिटेशन से चालो होती है तो यह पूरे हमारे प् प्रिपरेशन के लिए फाइल दी जाती है जो फाइल में हम अपने इंपूट डालते हैं वो इंपूट चेक होते हैं हर एक बंदे की फाइल का फस्ट जो पेज रहेगा वो हमेशा ट्रॉफी का ही रहेगा तो एस सून आज यू सी ओओ फाइल यू सी दर आफी फस्ट तो मैं बोलूँगा कि हाँ वी वर फर्स्ट वी वर फोर्स्ट तू तिंग डैट और दीरे ऐसा हो गया कि हमारे अंदर ही बस गया और हम सब को यकीन था हमने सोचके रखा था कि ट्रॉफी तो उठानी है करवालो मैने जित्ति करवानी है कितना फर्क आया क्योंकि जब चंदकांत पंडिच जी ने आपके मदवधिश टीम की कोचिंग समाली उसके पहले जो MP की टीम होती थी इतना जाद अच्छा नहीं गरबात है तो रंजी सीसंस में लिकिन जब से वो आये अब आप देखो 2019 का सीज और अभी का सीजन और अभ मोख को लेकिन वट आये अब था आइंस की ही टेक केस आफ़ी जाइस आफ दी आपिसमॉल तींग एवरी पॉसिबल स्मॉल तींग ग्रेलेटेट दो क्रिकेट इन क्रिकट ऑफ आँ दी ओट फीड ओटेवर इस इस इफ डिट इस कनेक्टेट तो क्रिकेट सम्वेर लिग त 사자 सब्सक्राइब दाटक्राइब उस depress长ओ कि अपने डिली लाइफ में अपना प्रोफेशनी क्रिकेटिन अपन क्रिकेटी काते हैं अपन क्रिकेटी फ्रिकेटी सोते हैं सब चीज की ARE, क्रिकेटी है he is a sheer workaholic, he works from morning 5 to 10 at the night और पता नहीं हो सकता है कि कोई तो रात में भी करते हो क्योंकि हम उनकी जब प्रिपरेशन देखते हैं the way he spends time in every small thing मतलब अगर मैं बोलूंगा strategies पे और plannings पे pep talks देना, motivations that will be a broader part लेकिन मैं बोल रहा हूं, he takes care of every small things, minutely तो आप समझ सकते हो कि वो किस तहे तक जाके काम करते हैं तो हिबान्शू भी दरसल उस शहर से आते हैं जो शहर से पूजा वस्तकार आती है हिबान्शू कितना मुश्किल रहा क्योंकि क्रिकेट का उतना जादा वहाँ पे है नहीं, local में इतना जादा help नहीं होती थी कितना मुश्किल था यार और अभी आपको तब first class message के लिए इतना time नहीं हुआ अभी बहुत कमी आपने 2019 में खेला था डेब्यू किया था लिए इतना time नहीं हुआ पर उसके बावजूद आना पंजाब के अगेस्ट अच्छी पारी खेला semi-final में man of the match होना यह चोटी-मोटी बात नहीं है वह भी टीम ऐसी सामने आपके बड़े-बड़े एक साइट पंजाब है दूसरे साइट बंगाल है जहाब के pace attack ऐसा था कि उनके सामने तीन सोरन किसी टीम का बनाना मुश्किल होता था उस attack को आपने खेला तो यह जर्नी कैसे start हुए आपकी जर्नी start हुए तो बाट टाइम हो गया इस बीन लाइक 13-14 यह साइं प्लेइं प्लेइं प्रोफेशनल क्रिकेट अगर मैं तो बाट इंटी नहीं थी शुरू में लेकिन किसी ने बोल जिए कि विकेट केपिंग करेंगा तो अपन लाथा खड़ जागी तो थोड़ा कुछ इंवल्मेंट रहना अपना गेम में बालिंग अपन करनी पाते थे कर लेंगे कर लेंगे जिसमें ज्यादा मन लगे ओ कर लेंगे जादा थोड़ा इंवल्मेंट रहे तो करने लग गया तो थोड़ी अच्छी होई लग गई तो अम शेडोल उस ताइम इस्ट्रिक था डिजन बनानी था तो वी उस्टू प्लेवर डिविजन तो मैंने वंड अदर 14 अदर 16 अदर 19 सब रिवर्ट से खेला तो रिवर डिविजन से जब कहला तो लगी लिए जब विकेट कीपर में सलेक्ट अचल अचल अदर 14 था तो और 16 में भी प्रमोट हो गया 16 जब था तब 19 भी खेल रहा था और 19 की रिवर्ट की तो जो मैंको अरली जो तूर ब् अब दो आपको अर्ली स्टेज़ में मिलते चला जाता है चीजें तो आप खेलने के लिए regular connected रहते हो committed रहते हो पलस आपकी फैमिली आपको support करते रहती है and luckily I have got a very good family, I have got a joint family, we are like 19 members in a family, we still live together in a one roof, all of us, so I always had a family support, and the achievements are getting slowly, so they were also happy, let's go, it's a track, but after 23, under 23 when I represented Madhya Pradesh, I played under 16 Madhya Pradesh, under 19, under 23, under 23, under 23, after break, I debuted in 2019, which was the last RG Trophy season, so I got a gap between my 23 and RG Trophy and RG Trophy, so I felt a little bit about it, and this is what happened to me, there were some things, I analyzed it, then I came back to the track, and then I went back to the track, then I started a little scratch, I went into my indoor, there were grade matches, I scored, there were some matches I got, I used to play that, I used to play that, I just play run, I just play run, I get something to learn, I got something to learn, I got a division, I performed, I selected in under, sorry, RG Trophy 2019, that season didn't went very well, I played that season, and highest score was like 28, 30, there after comes the COVID, how difficult it was, COVID actually helped me, because after that RG season, I really needed a break, I really needed a break, I really needed a break, I really needed to think again, that something, that what do you need to do here, do you want to do here, okay, you will come, you can't get here, do you want to do here, what do you want to do here, how will run it will become here, how will it become here, how will it become here, how will it become here, so I went deep down, I thought what is and what is and what is not, so I realized, technically that you're right, okay, when we play cricket, we'll play a lot of flaws, you'll keep on keeping perfect, un shirts you cannot say you are perfect in batting or balling or anything there will be some flaws but how you manage with it so that is actually in the mindset you can have a heading strong you should have to tackle situations you should have to tackle the game that is more important in whatever case, when people say that there are a bit of trouble you are looking at some opportunity that makes you or breaks you एक्चुली वही है, we call it a pressure, you take it as a opportunity, फिर सर मिले, सर मिले, उसके बाद तो एकदम ही हमको लगा कि हम क्या cricket खेलते थे भाई, यह कोई cricket तो थी नहीं, cricket तो यह है, स्कूल में जैसे A, B, C, D पढ़ा जाती है, वैसे वापिस C, R, I, C, K, E, T को चालो गिया, क्रिकेट का बेसिक, कि अब भाई यह यह चीज है, और उनका जो पूरे, पूरा कल्चर है उनका, पूरे कल्चर का सबसे important term है discipline, एक मिनिट भी, पिछले दो साल में, एक भी लड़का, मैं नहीं, एक भी लड़का, जो given time है, उससे लेट नहीं हुआ होगा, वो खुद तो होते ही नहीं है, एक एक भी लड़का नहीं हुआ होगा, कोई भी चीज में, बस में आने में, मीटिंग अटेंड करने में, प्रेक्टिस सेशन में, जिम में, इवें, आपका हमारा टीम बांडिंग सेशन रहता है, नॉर्मल बैटिंग बालर्स की मीटिंग रहती है, अनिधिं एनिधिंग, ति तो इसमें फिर बहुत ज्यादा काम हो और अगर क्रिकेट की बात करें तो ऐसी ऐसी चीजे समझ में आने लगी इतना डिटेल्स में जा जाके एक एक पर काम होने लग गया एक-एक की फाइल बनने लग गई आपको हर चीज उसमें on records रखनी है मैं अज अपने inputs दे रहा हूं एक हफते बाद मैं same inputs inputs दे रहा हूं या मैं बढ़ा के दे रहा हूं अपने आपको क्या मार्किंग दे रहा हूं मेरे strength का लोड जो पिछले बार स्कॉर्ट में 65 किलो था तो वह 70 है की नहीं सफे अगले हफते 80 है की नहीं तो वह आपको on paper सब्सक्रीज आपका progress दिखता है चैनल लाज सेजन 2019 का चाल हुआ उसमें विजय हजारे मुझता का ली हुआ 2000 का चाल हुआ यह सेम हुआ उसमें विच्टाक ली हुआ टो रंजी ट्रॉफी का यह बीस वाला गयप हुआ एकिस वाला सीजन था और मैं टीम में ता लेकिन मैं मैं खेलने का मौकव नहीं मिला तब जहाजार मुष्टा कली, मैं को यह वाला मौका मिला, so, प्रेपरेशन तो थी दो साल से, I was waiting for my turn, और सर ने भी बहुत जादा फेद दिखाया मेरे पे, मतलब, आउट अग गोइंग अगेंस अल दियोग, जो सीनियर खिराडी उनको हटा के, कियाता है कि अब बहुत यंग्स्टरों को बहुत मौका जिए अग्चली हम डिरेक्टर हमको मैज का सिनेरियो दिखता है, लेकिन इसके पहले हम कितने मैज सिमिलेशन, प्रैक्टिस, नेज, प्रैक्टिस मैचेज, बहुत सारे, बहुत सारे मैचेज खेल चुके होते हैं, I am really thankful to God that I am able to perform because we all do hard work everyone in this team, everyone playing cricket even in district levels do the hard work I know what a cricketer goes through in his life, in his daily routine by God's grace I got the opportunity and I was able to perform and I was I personally really like that challenge when your team really needs you so this was my pattern I like to play long innings I like to be the one who is playing from top and batting till last and everyone just circulating around him I really like it so in Punjab match I got a good batting and in Bengal match I got a good batting and I got a good position it was a bit difficult for us because if the first inning of the lead has been left with him then the trophy also it was the other way around I would say when we laughed in the tracing room then what did Sir say to me? I mean already they said that you are ready to chase 400 runs so we laughed in the tracing room Sir, what did he say? they left behind 25 runs and they left behind and now you are going to make it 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 we were all ready actually because the track was very good the surface was very good and our ballers did a very commendable job to just top them for 370 odd runs so we were very much confident and yes we were confident but also at every point we need luck we need wishes we need his grace God's grace he helped me and both of them Shubham and Yash they just outplayed them so that was a crucial partnership and what MP culture is right now we just focus on partnerships if we talk about the batting we just concentrate on partnerships every pair has to contribute for the team so when you think of team first then the pressure from you gets away from you because you team the team's goal first and you get behind it and then you don't have much confidence in your run and automatically when you contribute in a partnership you will also become a run let me ask you a question now Jeet has won the first maiden title will talk about the biggest calls from home so what do you mean what do you mean is that he is a kid because India is a dream of all so how do you respond from home you are very happy to have a home your family is very happy that your son is a good name what do you mean actually my brother he is a serious cricket lover मतलब पूरे इंडिया में नहीं, पूरे वर्ल्ड में और मेंस नहीं वुमेंस की भी, कोई भी ट्रॉफी चल रही होगी कोई भी लीग चल रही होगी he follows everything वो वैसे नहीं उट पाएगा सुबह अगर कोई cricket मैच है तो वो सुबह चार वजे भी उटके लेखेगा पांच वजे भी उटके लेखेगा तो ऐसा मेरे फैमिली में क्रिकेट ना थोड़ा थोड़ा सबको ही पसंद है और मेको लगता है इसलिए उन्होंने बोलागा चल ठीक है तू खेले तू खेलेगा तो ठीक है हमको लएगा कि हम दी खेले है तो जाते जाते आधे एक सवाल और करता हो आपका पांच वेच पार पर फोड़ा हो जाता है कि अभी हमाँचू आपका फेवरेट क्रिकेटर कौन है जिसको आपका विकेट कीपर बैस्मन आप हो एक खिलाडी इसको कोई है एक था वागा जाते इसको नहीं तो कोई है यह से वह सबस्वाइस रूना मैंडी यह स्कीजिए इसकोई इसी वी अपिकेटर बैस्मन सा बात करोगे इस इडल बोईसे क्योंद अप्रफिर अब बढ्जविक आपीगा अब फिर अज़ अब फिर अब दोड़ी कीपिंगिप्स नुटबविटेग्ग्स कीपिंग्स अज़्गष्ट इसा क्या हम अधुर्ण दोर अष्चान अज अज़ फिर अश्टेच ट्रफिए अधें अधेश्ट का क्या होता होगा World Cup Final का प्रिशर, क्या होता होगा ICC, Champions League का मैं अलब कैसे कैसे पॉइंट्स पे टानराउंड किया है 2007, 2011, फिर Champions Trophy मैं बहुत बहुत सादा उसको देखता हो तो इंस्पार होता हो ऐसा है तो I think इसी नोट के साथ हम यह इंट्र्व्यू का एंड भी करते हैं क्योंकि हिमान्शु नो तो बता दिया MS Zone और जब MS Zone आपके आईडॉल है तो फिर यार आप उसमें कुछ भूली नहीं सकते हैं तो आप स्पोर्ट सियारी को लाइक करें सब्सक्राइब करें और हिमान्शु जैसे जो बडिंग क्रिकेटर्स है जो अच्छा कर रहे हैं अलगतार डोमेस्टिक क्रिकेट्व उनको भी फॉलो करें क्योंकि यही हमारा भविश्य है Thank you